हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में कुणिंद वंश से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों मैंने कुणिंद वंश से संबंधित वह सभी प्रश्न शामिल किए हैं जो आपके सीधे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। साथ में आपको क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा जिससे आपको यह टॉपिक अच्छे से क्लियर हो सके। तो बस आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, ठीक है, जिससे आपको यह टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाए। तो पहला प्रश्न है, निम्न में से किस वंश का संबंध कालसी अभिलेख से है? तो दोस्तों कालसी अभिलेख से मौर्य वंश का संबंध है, जो कि फ्रेंड्स मौर्य वंश का शासक था सम्राट अशोक। इसके द्वारा दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व में कालसी अभिलेख को बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कालसी शिलालेख निम्न में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों कालसी शिलालेख का संबंध है सम्राट अशोक से। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन डी। तीसरा प्रश्न है कि कालसी स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा है। तो दोस्तों कालसी में स्थित जो अशोक का शिलालेख है इसकी भाषा थी प्राकृत भाषा। तो सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोककालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान से मिला है? तो दोस्तों कालसी देहरादून से प्राप्त हुआ है अशोक का शिलालेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड पर शासन करने वाला कुणिंद वंश निम्न में से किसके समकालीन थे? तो दोस्तों जो कुणिंद वंश था तो वह मौर्य के समकालीन था। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुणिंद वंश के शासकों में सर्वाधिक मुद्रा सिक्के किस शासक के प्राप्त हुए हैं? तो दोस्तों सर्वाधिक मुद्राएं या सिक्के जो प्राप्त हुए हैं तो वह अमोघभूति के प्राप्त हुए हैं, जिससे यह पता चलता है दोस्तों कि अमोघभूति का जो शासन काल था तो वह आर्थिक रूप से मजबूत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रकार के सिक्के रजत व तांबे की धातु के थे? तो दोस्तों जो अमोघभूति प्रकार के सिक्के थे तो वह चांदी और तांबे से बने थे। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। जो दोस्तों कुणिंद वंश की मुद्राएं थीं तो वह तीन भागों में बांटी गईं। जो मुद्राएं दोस्तों अल्मोड़ा से प्राप्त हुई तो उन्हें अल्मोड़ा प्रकार का कहा गया। जो अमोघभूति शासक की थी तो वह अमोघभूति प्रकार की कही गई और जो छत्रेश्वर शासक की थी तो वह छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं कहलाईं। अगला प्रश्न है, छत्रेश्वर प्रकार की मुद्रा पर किस शैली का प्रभाव देखने को मिलता है? तो दोस्तों कुषाण शैली का प्रभाव देखने को मिलता है छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं पर। आपसे पूछा जाएगा कि अमोघभूति प्रकार की जो मुद्राएं थीं तो उन पर किस शैली का प्रभाव देखने को मिलता है, तब सही आंसर रहेगा यूनानी शैली का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव मूर्ति व कुबड़ वाले बैल की छाप के किन सिक्कों से प्राप्त हुई हैं? तो दोस्तों मानव मूर्ति और कुबड़ वाले बैल की जो छाप प्राप्त हुई है तो वह अल्मोड़ा प्रकार के सिक्कों से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुणिंदों की प्रथम वास्तविक राजधानी कहाँ थी? तो दोस्तों कालकूट में स्थित थी कुणिंदों की प्रथम वास्तविक राजधानी। फ्रेंड्स जो कालकूट है तो यह कालसी का प्राचीन नाम है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि उत्तराखंड का पहला राजनीतिक वंश किसे कहा जाता है? तो दोस्तों उत्तराखंड का पहला राजनीतिक वंश कुणिंद वंश को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस पौराणिक ग्रंथ में कुणिंद शासित राज्य को उत्तर कुरु महाजनपद कहा है? तो दोस्तों ऐतरेय ब्राह्मण में कुणिंद शासित राज्य को उत्तर कुरु महाजनपद कहा गया है। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। दोस्तों जो भारत था तो यह सोलह महाजनपदों में बटा था, ठीक है, जिसमें से एक महाजनपद था कुरु, ठीक है, और यह कुरु महाजनपद जो था दोस्तों दो भागों में बटा था। एक महाजनपद था दक्षिणी महाजनपद और दूसरा था उत्तर कुरु महाजनपद, ठीक है। तो उत्तर कुरु महाजनपद जो था दोस्तों तो इसी पर ही कुणिंद शासित राज्य स्थापित था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक वंश किसे कहा जाता है? तो दोस्तों उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक वंश जो कहा जाता है तो वह कुणिंद वंश को कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों उत्तराखंड पर शासन करने वाला सबसे प्राचीन जो वंश था तो वह कुणिंद राजवंश ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अष्टाध्यायी किसकी रचना है? तो दोस्तों प्रमुख पुस्तक है अष्टाध्यायी की पाणिनि, ठीक है, मतलब पाणिनि की जो पुस्तक है तो वह अष्टाध्यायी है। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस ऐतिहासिक स्रोत से कुणिंदों के बारे में जानकारी नहीं मिलती है? तो दोस्तों महाभारत से भी जानकारी मिलती है, अष्टाध्यायी से भी मिलती है, बौद्ध साहित्य से भी कुणिंद वंश की जानकारी मिलती है। तो सही आंसर है अभिज्ञान शकुंतलम, जो कि फ्रेंड्स महाकालिदास की यह पुस्तक है। अगला प्रश्न रहेगा कि अमोघभूति प्रकार की मुद्राओं में किस शैली का प्रभाव देखने को मिलता है? तो दोस्तों पीछे बताया था मैंने कि अमोघभूति प्रकार की जो मुद्राएं थीं तो इसमें यूनानी शैली का प्रभाव देखने को देखने को मिलता है। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। सिक्कों की प्राप्त जानकारी के अनुसार कुणिंदों के आराध्य देव किन्हें कहा गया है? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमें बताना है कि कुणिंदों के आराध्य देव कौन थे। तो दोस्तों भगवान शिव जो थे तो वह आराध्य देव थे कुणिंद राजवंश के। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुणिंद वंश के अभी तक कितने अभिलेख मिले हैं? तो दोस्तों कुणिंद वंश के अभी तक कुल पांच अभिलेख मिले हैं, जिसमें से एक मथुरा से प्राप्त हुआ है और चार जो प्राप्त हुए हैं दोस्तों तो यह भरहुत से प्राप्त हुए हैं। आपसे पूछा जाएगा कि भरहुत कहाँ पर स्थित है, तो यह दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है कि किस अभिलेख से ज्ञात होता है कि कुणिंद वंश के कुछ शासक मौर्य के अधीन थे? तो दोस्तों कालसी अभिलेख जो है तो इसी से प्राप्त होता है कि कुणिंद वंश के शासक जो थे तो वह मौर्य के अधीन थे। जो मौर्य शासक थे तो उनके अधीन थे। तो सही आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, देखिए बात करते हैं जूनागढ़ अभिलेख की। तो दोस्तों जूनागढ़ अभिलेख गिर पर्वत, जो गिरनार पर्वत है गुजरात में, तो वहां से प्राप्त हुआ है, जो कि फ्रेंड्स रुद्रदमन के द्वारा बनवाया गया है। और इस रुद्रदमन की एक प्रमुख कार्य है कि इसी ने दोस्तों जो सुदर्शन झील है गुजरात में उसका पुनरुद्धार करवाया था। ठीक है, अगली बात करें कि रुमनदेई अभिलेख, तो दोस्तों इसकी जो जानकारी मिलती है तो यह लुम्बिनी जो नेपाल में स्थित है तो वहाँ से यह लेख प्राप्त हुआ था। ठीक है, जो कि फ्रेंड्स अशोक का यह अभिलेख है, जिसमें फ्रेंड्स जब कलिंग विजय प्राप्त कर लेता है अशोक तो उसके बाद में, ठीक है, रुमनदेई अभिलेख को बनवाता है। और क्योंकि कलिंग विजय के बाद में यह बौद्ध धर्म को अपना लेता है। ठीक है, और गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था तो वह लुम्बिनी में हुआ था, नेपाल में। इसी कारण यहाँ पर एक अभिलेख बनवाता है और इस वाले क्षेत्र को दोस्तों यह कर मुक्त कर देता है। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है यह अभिलेख अशोक का। ठीक है, याद रखना है रुमनदेई अभिलेख लुम्बिनी से प्राप्त हुआ है। बात करते हैं हाथी गुम्फा अभिलेख, तो दोस्तों यह खारवेल शासक का अभिलेख है जो कि उड़ीसा से प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है सिक्कों में अंकित नाम के आधार पर कुणिंद वंश का प्रथम शासक किन्हें माना जाता है? तो दोस्तों कुणिंद वंश का प्रथम शासक जो माना जाता है तो वह विश्वदेव को माना जाता है। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कौन सी थी? तो दोस्तों उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति थी कुणिंद वंश। अगला प्रश्न है कि कुणिंद वंश का प्रतापी शासक किसे कहा जाता है? तो पीछे बताया था कि कुणिंद वंश का सबसे प्रतापी राजा जो है तो वह अमोघभूति को कहा गया है। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न है कि अमोघभूति की मृत्यु 100 वर्ष ईसवा, इसी पूर्व के पश्चात कुमाऊं में किसका अधिकार हो गया था? तो दोस्तों जो अमोघभूति की मृत्यु हुई थी तो उसके 100 वर्ष बाद, ठीक है, कुमाऊं पर किसका अधिकार हो गया था? तो इसका सही आंसर है शकों का। ठीक है, मतलब कुणिंद वंश का जब पतन हो जाता है तो उसके बाद में उत्तराखंड के क्षेत्र पर शकों का आधिपत्य हो जाता है। ठीक है, और एक क्वेश्चन है कि जो फ्रेंड्स कुणिंद थे तो कुणिंदों ने किस पर अधिकार कर रखा था? तो फ्रेंड्स जो खस थे तो खसों पर इन्होंने अधिकार कर रखा था, जिस कारण इन्हें खस अधिपति भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुमाऊं क्षेत्र में शकों का अधिकार व शक संबंध का प्रचलन किस स्थल से ज्ञात होता है? तो दोस्तों कटारमल सूर्य मंदिर अल्मोड़ा से यह पता चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शकों के बाद राज्य के तराई क्षेत्र पर किसका अधिकार हो गया था? तो दोस्तों शकों के बाद तराई क्षेत्र में जो अधिकार हो गया था तो वह कुषाणों का अधिकार हुआ था। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि किस अभिलेख से यह ज्ञात होता है कि कुणिंद राजवंश के कुछ शासक मौर्य के अधीन थे? तो पीछे भी था ये क्वेश्चन, ठीक है, सही आंसर था इसका कालसी अभिलेख से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छठी शताब्दी के बाद नागों को पराजित कर उत्तराखंड पर किसने अधिकार कर लिया? तो दोस्तों छठी शताब्दी के बाद जब नागों को पराजित किया था तो उसके बाद में उत्तराखंड पर जो अधिकार होता है तो वह मोखरी वंश का होता है। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। आपसे पूछा जाएगा कि उत्तराखंड में नागों को किसने पराजित किया था, तो सही आंसर है मोखरी वंश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोखरी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो दोस्तों मोखरी वंश का अंतिम शासक था गृह वर्मा। सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी। मोखरियों के बाद उत्तराखंड पर किस बाहरी राजवंश का शासन स्थापित हुआ था? तो दोस्तों मोखरियों के बाद उत्तराखंड पर जो बाहरी राजवंश स्थापित हुआ था तो वह वर्धन वंश स्थापित हुआ था। ठीक है, तो वर्धन वंश का जो सबसे शक्तिशाली शासक आता है दोस्तों तो वह हर्षवर्धन था। और इसी हर्षवर्धन ने जो कुंभ मेला आयोजित किया जाता है तो इसकी परंपरा को शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि क्वेश्चन है कि हर्ष के समय ह्वेनसांग उत्तराखंड की यात्रा की थी, उसने अपनी यात्रा वृत्तांत में इस राज्य को क्या कहा है? तो दोस्तों ह्वेनसांग का यात्रा वृत्तांत है सीयू की। तो सीयू की ने दोस्तों उत्तराखंड को क्या कहा है आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इसने जो कहा था तो वह पोलिहिमोपुलो मतलब ब्रह्मपुर के नाम से संबोधित किया था। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए।
मयूरपुर जो कहा था दोस्तों हरिद्वार को कहा था, ठीक है, याद रखना है। मोरध्वज, मोरध्वज के नाम से जो जाना जाता है तो कोटद्वार को जाना जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। इससे अलग कुणिंद वंश से कोई क्वेश्चन नहीं बन सकता, तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे। आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। कमेंट करके जरूर बताएं कि सेशन कैसा रहा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।